नमस्कार दोस्तों, मैं चल में आपका एक बार फिर से स्वागत है और एक नई वीडियो के साथ। तो फिर बिना इंट्रो में टाइम वेस्ट के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Then let's start.
So friends, आज मेरे पास ये है एक DISKO LIGHT जिसे हम अपग्रेड करेंगे या फिर आप इसे मॉडिफाई भी बोल सकते हो। और आप में से बहुत सारे लोग जानते हो ये कैसे काम करता है, फिर भी जिन्हें नहीं पता उनके लिए मैं बता दूं, ये जो ऊपर वाला पोर्शन है ये घूमता है और ये तीनों एलईडीज कंटिन्यूअस जलता है और ये तीनों एलईडी तीनों कलर की है, red, blue and green. So यहाँ पर आप देख सकते हो ये कुछ इस तरह से जलता है जब हम इसे पावर देते हैं। और आज हम इसे दो तरीके से मॉडिफाई करेंगे। जी हाँ दोस्तों, दो तरीके से इसे मॉडिफाई करेंगे। पहला, जो ये तीनों एलईडीज है इनमें से तीनों एलईडीज एक साथ नहीं जलेगी, ये वन बाई वन जलेगा। और दूसरा मॉडिफाई ये है कि इन तीनों एलईडीज में से दो एलईडीज एक साथ जलेगी। ये रेड एंड ब्लू भी हो सकता है और रेड एंड ग्रीन भी हो सकता है। और इसी तरह से ये कभी रेड एंड ब्लू, कभी रेड एंड ग्रीन, कभी ग्रीन एंड ब्लू, इस तरह से ये कंटिन्यूअस जलता रहेगा। अगर आपको समझ ना आए तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको ये समझ में आ जाएगी। सो मॉडिफाई करने के लिए सबसे पहले हमें इसे खोलना पड़ेगा, तो चलिए इसे खोलते हैं। सो इसे मॉडिफाई करने की पहला जो स्टेप है वो हमें एलईडी से शुरू करना पड़ेगा। सो यहाँ पर आप इस एलईडीज की कनेक्शन को अगर गौर से देखें तो आप इसे देखेंगे, ये एलईडीज जो है ये सीरीज कनेक्शन में जुड़ा हुआ है एक के साथ एक। डेमो के तौर पर आप यहाँ पर देख सकते हो। और इस बोर्ड में ये एलईडीज कुछ इस तरह से एक के साथ एक कनेक्टेड है। सो हमें इसे ब्रेक करना पड़ेगा, यानी कि ये जो एलईडीज की कनेक्शन है इसे हमें तोड़ना पड़ेगा कुछ इस तरह से। और उसके बाद हमने सारे एलईडीज की जो नेगेटिव वाला पॉइंट है उसको हमने कॉमन कर दिया है कुछ इस तरह से। यहाँ पर आप देख सकते हो हमने एक वायर से सारे नेगेटिव्स को जोड़ लिया है। और गाइस अब आती है इसकी सर्किट की बारी। हमने यहाँ पर बहुत ही कम कंपोनेंट के साथ एक सर्किट रेडी किया है और जिसकी सारी पार्ट्स आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स दुकान पे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। और ये सर्किट 5 वोल्ट से ऑपरेट होती है। तो चलिए इसे यहाँ पर फिट करते हैं। अब मैं आपको इसकी कनेक्शन के बारे में थोड़ा बता दूं। ये जो सर्किट बोर्ड है यहाँ से 15 वोल्ट आउटपुट होके ये जो 7805 आईसी है यहाँ पर जाती है। और ये 7805 आईसी ओनली 5 वोल्ट ये पूरे सर्किट बोर्ड में सप्लाई देती है। सो, यहाँ पर हमने इस बोर्ड में 5 वोल्ट इनपुट दे दिया है। अब हम इसे इस मोटर के साथ कनेक्ट करेंगे, यानी इस मोटर को हम यहाँ से पावर देंगे। सो, यहाँ पर हमने मोटर की वायर को इस सर्किट बोर्ड से जोड़ दिया है जो कि यहाँ पर है। और मोटर की कनेक्शन को कंप्लीट करने के बाद हमने उस सर्किट बोर्ड को यहाँ पर फिट कर दिया है। और अब हम इसे क्लोज कर देंगे और आगे एलईडीज की कनेक्शन को कंप्लीट करेंगे इन वायर्स के साथ।
तो अब चलिए इन चारों वायर्स को इन एलईडीज के साथ कनेक्शन करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो तीनों रेड कलर की जो वायर है उसको हमने एलईडीज की पॉजिटिव के साथ कनेक्ट कर दिया है और ये जो ग्रे कलर की वायर है उसको हमने ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दिया है। सो यहाँ पर हमारा पहला जो मॉडिफिकेशन है वो कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अभी दूसरा मॉडिफिकेशन भी बाकी है दोस्तों। तो चलिए पहले इसको आपको टेस्ट करके दिखाते हैं ये कैसे काम करता है। हमने DISKO LIGHT को एसी के साथ कनेक्ट कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो DISKO LIGHT था जो पहले तीनों एलईडी एक साथ जलती थी वो अब दो जल रहा है और उसके बाद ये फिर चेंज हो जाएगा कुछ इस तरह से। यहाँ पर आप देख सकते हो और ये कुछ देर बाद फिर से चेंज हो जाएगा और इसकी जो व्यू है वो कुछ इस तरह से आती है घर में। तो गाइस आप बात करते हैं फास्ट मॉडिफिकेशन की सर्किट के बारे में। सो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने दो सर्किट ड्रॉ करके रखा है। तो पहले बात करते हैं इस सर्किट के बारे में। यहाँ पर हमने एक ट्रिपल फाइव आई सी यूज़ किया है और एक four seven zero U F capacitor जो कि इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर है उसको यूज़ किया है और एक ट्वेंटी के पोटेंशियल मीटर यूज़ किया है जिसकी कनेक्शन आप यहाँ पर देख सकते हो। और उसके बाद एक टेन के की रेजिस्टेंस हमने यहाँ पर यूज़ किया है। और ये है एक चालीस सत्रह आईसी और जिसकी पिन कॉन्फ़िगरेशन हमने यहाँ पर कुछ इस तरह से ड्रॉ किया है। और अब इस आईसी में आपको कुछ इस तरह से कनेक्शन देना होगा जैसे मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। सो, सबसे पहले हम यहाँ पर नंबर थर्टीन और नंबर एट पिन को एक साथ जोड़ देंगे कुछ इस तरह से और उसके बाद पिन फिफ्टीन एंड पिन सेवन को हम कुछ इस तरह से जोड़ देंगे आपस में और उसके बाद प्लस फाइव वोल्ट हम सिक्सटीन नंबर पिन को देंगे और उसके बाद ग्राउंड को हम थर्टीन नंबर पिन के साथ कुछ इस तरह से जोड़ देंगे। और उसके बाद ट्रिपल फाइव आई सी की जो तीन नंबर पिन है उसके साथ हम फोर्टीन नंबर पिन को कुछ इस तरह से जोड़ देंगे। और उसके बाद हमारा सारा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है इस सर्किट में। अब हमें बस प्लस फाइव वोल्ट इस सर्किट में देना होगा तो ये सर्किट काम करना स्टार्ट कर देगी। और यहाँ पर आप जो दो, तीन और चार नंबर पिन देख रहे हो ये हमारा आउटपुट की पिन है। और ये दो, तीन और चार नंबर पिन हमारा जो तीनों एलईडीज है उन एलईडीज की जो पॉजिटिव पिन है वहाँ पर एक एक करके जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हो हमने आपको पहले ही वीडियो में दिखाया था जो आउटपुट की पॉइंट है वो पॉइंट हमने एलईडीज की जो पॉजिटिव वाला पॉइंट है उसके साथ कनेक्ट किया है। और तीनों एलईडीज की जो ग्राउंड वाला पॉइंट है उसको हमने कॉमन कर दिया है और कॉमन करके ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दिया है।
सो, यहाँ पर हमारा पहला मॉडिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। अब दूसरी मॉडिफिकेशन के बारे में आपको दिखाते हैं। सो गाइस, दूसरी मॉडिफिकेशन के लिए हमें ज़्यादा कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, हम वही सर्किट को यूज़ करेंगे। बस हमें तीन ट्रांजिस्टर चाहिए। यहाँ पर हमने आप देख सकते हो तीनों ट्रांजिस्टर को हमने यहाँ पर ऐड किया है और सर्किट हमने वही सेम रखा है और कनेक्शन को हमने थोड़ा यहाँ पर चेंज कर दिया है। तो वही जो चेंज हमने किया है वो आपको मैं बताऊंगा। पहले दूसरी मॉडिफिकेशन की डेमो को आप यहाँ पर थोड़ा देख लीजिए। ये दूसरी मॉडिफिकेशन की डेमो है। अब चलिए उसकी कनेक्शन को आपको दिखाते हैं हमने क्या चेंजेस किया है उस कनेक्शन में। सो गाइस, यहाँ पर आपको एक बात मैं क्लियर बता दूं, मैंने यहाँ पर जो चालीस सत्रह आईसी है उसकी जो आउटपुट पॉइंट है उसमें ही चेंजेस किया है और बाकी जो सर्किट है हमने वही सेम रखा है। सो, इस बार हम एलईडीज में डायरेक्ट प्लस फाइव वोल्ट सप्लाई दे दिया है। यहाँ पर आप सर्किट में देख सकते हो डायरेक्ट प्लस जो फाइव वोल्ट है वो एलईडीज की जो पॉजिटिव वाला पॉइंट है उसके साथ हमने कनेक्ट कर दिया है। और एलईडीज की जो नेगेटिव वाला पॉइंट है वो जाएगी बी सी फाइव फोर सेवन जो ट्रांजिस्टर है उसकी कलेक्टर पिन के साथ जुड़ेगी कुछ इस तरह से। और तीनों ट्रांजिस्टर की जो एमिटर वाला पॉइंट है वो तीनों एक साथ सोल्डरिंग होके ग्राउंड के साथ कनेक्ट होगी। और लास्ट में तीनों ट्रांजिस्टर की जो बेस वाला पॉइंट है उसके साथ नंबर दो, नंबर तीन और नंबर चार जो पॉइंट है वो सोल्डरिंग होगी कुछ इस तरह से। सो गाइस, इन दोनों तरीकों से आप घर पे ही अपने DISKO LIGHT को कनेक्शन करके मॉडिफाई कर सकते हैं। Okay guys, thanks for watching my video. If you like my video then please share it and subscribe my channel. Thank you.